दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि BHU में जॉब किस किस चीज़ की निकली हुई है। यानी BHU में एडमिशन के तो वीडियोस मैंने काफ़ी बनाया है, लेकिन इस वीडियो में खास है जॉब के बारे में, नौकरी के बारे में। देश में जनसंख्या डे बाय डे बढ़ती जा रही है, जॉब के लिए मारामारी भी बढ़ती जा रही है। मारामारी कहने का मतलब यह है कॉम्पिटिशन, कॉम्पिटिशन बढ़ती जा रही है। तो देश में अच्छी जॉब करने के लिए BHU में काफ़ी लोग जद्दोजहद करते हैं, कोशिश करते हैं, ट्राई करते हैं, नहीं हो पाता है। लेकिन अभी आपके लिए मौका है BHU में नौकरी करने का। तो अभी हाल फिलहाल में आज ही के दिन ये नोटिस आया है कि वी आर हायरिंग, यानी BHU हायरिंग कर रहा है। ओपन पोजीशंस क्या है? प्रिंसिपल्स के लिए, पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स के लिए, ट्रेन ग्रेजुएट टीचर्स के लिए और प्राइमरी टीचर्स के लिए। हाईलाइट्स में आप देख सकते हैं कि पे बेनिफिट्स क्या क्या मिलेगा, pay benefits, leaves and other service condition at par with the Kendriya Vidyalaya Sangathan, sprawling campus in the heart of the city, जहां पे आपको रहने को मिलेगा। गवर्नमेंट क्वार्टर मिलेंगे, क्वार्टर में आपको कैंपस में खेलने का, झूला का, गार्डन का, मेडिकल फैसिलिटीज हो गया, आपको दुकानें, शॉपिंग, सब चीज़ आपको कैंपस में मिलेंगे। Opportunity to mentor young promising mind selected through highly competitive school entrance examinations, यानी BHU का जो ये नोटिस है बहुत ही अच्छी है। देश के देखिएगा इसमें बहुत सारे लोग अप्लाई करेंगे और इस वीडियो जो देख रहा है वो ज़रूर अप्लाई करेंगे। तो BHU का एडमिशन की बहुत सारे वीडियोस देख डाली है, आगे और भी एडमिशन का भी वीडियो बनाऊंगा, लेकिन ये इसमें खास होने वाले हैं रिक्रूटमेंट एंड असेसमेंट सेल में। अब ये तो मैंने पोस्टर बना दिया, इसका नोटिस कहाँ है? तो नोटिस यहाँ है, आप देख सकते हैं ये नोटिस पाँच पेज का है, यहाँ पे आपको जूम करके दिखा रहा हूँ। आप बेसिक पे देखेंगे तो प्रिंसिपल्स के लिए अठहत्तर हज़ार से शुरुआत है, इसमें डीए फिफ्टी परसेंट है, तो कितना हो गया इसमें चार हो गया और दो तीन छः यानी दो नौ अठारह, यानी तीस हज़ार तो आपको डीए ही हो गया आसपास। उसके बाद एच आर ए तीस परसेंट, पच्चीस परसेंट, तीस परसेंट अलग अलग स्लैब्स है। तो कहने का मतलब है कि सैलरी तो इतना ज़बरदस्त मिलने वाला है ना, और इसके साथ साथ आप रहने के लिए सरकारी क्वार्टर भी मिलने वाला है, जिसमें हर तरीके से आपको सुविधा मिलेगी। तो ये जो स्कूल है central Hindu boys school, central Hindu girls school, Shri Ranveer Sanskrit Vidyalaya, इसी के लिए रिक्रूटमेंट है, जिसमें प्रिंसिपल्स के लिए लेवल ट्वेल्व है, पीजीटी के लिए लेवल एट है, टीजीटी के लिए लेवल सेवन है, पीआरटी के लिए सिक्स। इसका बेसिक पे आप देख सकते हैं। वैकेंसी कितनी कितनी है, किस कैटेगरी के है, आप देख सकते हैं यहाँ से। प्रिंसिपल के लिए तो सभी के लिए प्रिंसिपल के एक एक वैकेंसी अनरिजर्व कैटेगरी में है। उसके बाद पोस्ट ग्रेजुएट टीचर किस किस सब्जेक्ट्स में है, हिंदी में एक है, इंग्लिश में दो, इंग्लिश में एक है, मैथ में एक है, इकोनॉमिक्स में एक है, साइकोलॉजी, हिस्ट्री, दर्शन, फिजिकल एजुकेशन, फिजिक्स। उसी तरह टीजीटी में अच्छे वैकेंसी है, प्राइमरी में भी वैकेंसी है और पूरी कंप्लीट डिटेल्स है कि इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या क्या है, कौन कौन इसमें अप्लाई कर सकता है। ये पूरा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया का नोटिस मैं आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन में डालने की कोशिश करूंगा, तो आप ये पोस्टर पढ़ लीजिए, ठीक है।
पोस्टर के साथ साथ ये एडवर्टीजमेंट पढ़ लीजिए। अप्लाई करना है, जो ये पोर्टल है यहाँ पे welcome to the recruitment portal of Banaras Hindu University, इस पोर्टल पे जाएंगे तो आपको यहाँ रजिस्ट्रेशंस करने पड़ेंगे। रजिस्ट्रेशंस करके पुराने एडवर्टीजमेंट पे आप देख सकते हैं। तो काशी हिंदू विश्वविद्यालय में अगर आपको इसमें इंटरेस्टेड नहीं है, यानी इसके लिए एलिजिबिलिटी नहीं है, इंटरेस्टेड नहीं है, तो इससे पुराना भी एडवर्टीजमेंट देख सकते हैं, जिससे आपको आने वाले समय में सेम टाइप के एडवर्टीजमेंट आने के चांसेस हैं और सेम टाइप पे रिक्रूटमेंट आने में क्या सिलेबस होती है, अभी से तैयारी करके रखेंगे तो सही रहेगा। नहीं तो फॉर्म निकलेगा, दो तीन महीने में फॉर्म भरने होते हैं, उसके बाद आपको लगता है कि यार काश मुझे पता पहले रहता तो मैं अच्छे से तैयारी करता और काशी हिंदू विश्वविद्यालय में फैकल्टी बन जाता, टीचर बन जाता, प्रोफेसर बन जाता या नॉन टीचिंग स्टाफ में किसी भी पोस्ट में BHU में भर्ती परमानेंट sarkari naukri लग जाती और वहाँ पे कैंपस में रहने की सुविधा मिल जाती। तो ये पुराने एडवर्टीजमेंट भी देख सकते हैं, मैं इसको भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डालने की कोशिश करूंगा। बाकी आपको कुछ भी जानना हो तो BHU में RAC है। RAC मतलब वो ट्रेन वाला RAC नहीं, यहाँ पे RAC के मतलब है रिक्रूटमेंट एंड असेसमेंट सेल, जहाँ रिक्रूटमेंट का सेल है और असेसमेंट का सेल है। यहाँ पे आप यहाँ एडवर्टीजमेंट देख सकते हैं, यहाँ पे click apply about recruitment and assessment cell regulation ordinance and यहाँ देख सकते हैं गाइडलाइंस। ये सब चीज़ें आपको मिल जाएंगी, किस किस के लिए क्या क्या गाइडलाइंस है। तो BHU में आप अगर नौकरी पाना चाहते हैं तो ये गाइडलाइंस भी आपके लिए ज़रूरी है, रेगुलेशंस, ऑर्डिनेंस, गाइडलाइंस और पुराने इसमें आपको एडवर्टीजमेंट भी मिल जाएंगे। तो यहाँ एडवर्टीजमेंट डाउनलोड कर सकते हैं, रिक्रूटमेंट एसएसएस सेल में नियम कानून देख सकते हैं, नॉन टीचिंग पोजीशंस के लिए, टीचिंग पोजीशंस के लिए सब चीज़ें इस पे वेबसाइट पे दे रखा है। तो ये वीडियो कंप्लीट इसलिए बनाया हूँ कि हो सकता है कि आप लोग जिस चीज़ के लिए टारगेट कर रहे हैं वो अभी वैकेंसी ना निकला हो, लेकिन फ्यूचर में इसका निकल सकता है, ये चांसेस हैं। धीरे धीरे क्या हो रहा है कि सरकार अब वैकेंसी निकालेगी, क्योंकि आप लोगों को पता ही है कि जब भी जिसकी प्रॉब्लम्स आती हैं वो प्रॉब्लम सरकार सॉल्व करने की कोशिश करती है। जैसे आपका देखेंगे जो बीजेपी के सीट्स हैं कम हुई है, तो जाहिर सी बात है सुविधा देने की कोशिश की जाएगी, क्योंकि लोग चाह रहे हैं कि सुविधा मिले तो मैं वोट दूं, नहीं सुविधा मिलेगा तो वोट नहीं देंगे। तो इससे सरकार को थोड़ा सा डर रहता है। मजबूत सरकार आती है तो डर नहीं रहता है, मतलब सरकार नहीं डरती, लेकिन मजबूर सरकार आती है जिसमें जनता मालिक होता है और सरकार मजबूर होता है, तो उसमें जनता की बात सुनी जाती है। लेकिन जब मजबूत सरकार हो जाता है, 200 पार, 300 पार, 400 पार, 500 पार, तब नहीं सुनी जाती है जनता के। लेकिन अभी सरकार अच्छा है, सुनने के लिए बिल्कुल आ, सुनना ही पड़ेगा, कोई चॉइस नहीं है सरकार के पास। तो इस केस में वैकेंसी निकलने के सरकारी ज़्यादा चांस है। रेलवे में भी वैकेंसी निकलने के चांस है, एसएससी में निकलने के चांस है, यूपीएससी में ज़्यादा सीटें बढ़ने के चांस है और देश की बहुत सारी यूनिवर्सिटी कॉलेजेस में भी वैकेंसी निकलने के चांस है। तो नियम कानून सारे सेंट्रल यूनिवर्सिटी के लगभग सेम रहते हैं, कॉलेजेस के सेम रहते हैं।
आपको करना होगा तैयारी। तैयारी करने के लिए आप नियम कानून जान लीजिए। नियम कानून जानने के बाद जो चीज़ें पूछी जा रही सिलेबस, किस पोस्ट के लिए क्या सिलेबस रहने वाली, ये बड़ा ज़रूरी है। तो काशी हिंदू विश्वविद्यालय देश की एक इंस्टीट्यूट ऑफ एमिनेंस है, यानी एक देश का शान है। इस देश का शान में आप अगर आप आएंगे तो युवाओं को और सशक्त मिलेगा। यानी आप आइए और देश के युवाओं को ट्रेनिंग दीजिए, चाहे टीचिंग स्टाफ में, नॉन टीचिंग स्टाफ में। BHU में इतना फीस कम है, एक तरह का ये सेवा है, सरकारी सेवा। जितने देश के सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ है सब एक तरह का सरकारी सेवाएं प्रदान कर रही है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। जॉब के लिए आप लोग अभी से तैयारी कर रही है, चाहे BHU के हो, JNU के हो, जामिया के हो, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी हो, अंबेडकर यूनिवर्सिटी हो, कोई भी देश की अच्छी यूनिवर्सिटी में आइए, खुद पढ़िए या पढ़ाइए, दोनों के लिए वीडियो मैं आपके लिए बनाता हूं। तो मिलते हैं ऐसे यूजफुल वीडियो में, तब तक you take good care of yourself. जय हिंद, जय BHU.